हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Varun Sharma है। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल knowledge Vriksh पे, जहां आज हम बात करेंगे kitchen gardening या फिर terrace gardening के ऊपर। जैसे कि आजकल हम छतों के ऊपर ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स लगाते हैं और काफ़ी सारे plants लगाते हैं, जिससे कि हमारा टेरेस जो थोड़ा देखने में अच्छा लगे और हमें उससे थोड़ा स्ट्रेस बस्टर भी होता है जो gardening करना। तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे बात करेंगे, वो है cocopeat. जिस तरह से terrace gardening के ऊपर जो यूज़ होता है, तो हमारे पास जो है स्पेस की भी कमी होती है और हम चाहते हैं कि हमारे जो टेरेस है उसके ऊपर छत के ऊपर ज़्यादा वेट भी ना आए, तो उसका सबसे अच्छा सब्स्टिट्यूट है cocopeat. Cocopeat क्या करता है, cocopeat के अंदर जो वाटर को रिटेन करने की कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, एयर सर्कुलेशन बनता है और जो उसमें जो न्यूट्रिशंस को ऑब्जर्व करने की जो कैपेसिटी है वो भी बहुत अच्छी है। और जो cocopeat होता है वो बहुत लाइट वेटेड होता है, जिससे कि आपके जो छत के ऊपर है जो वजन ज़्यादा नहीं पड़ता। अगर मान लीजिए आपने दस गमले रखे हैं तो उसमें जो अगर आप प्योर प्योर हार्ड सॉइल डालेंगे तो उससे उन गमलों का जो वेट है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा और वो वाटर भी इतना होल्ड नहीं करेंगे, जिसकी वजह से आपको बार बार पानी डालना होगा। लेकिन cocopeat क्या होती है, वाटर को रिटेन रखती है और उतना ही पानी उसमें होल्ड करती है जितना पौधे को चाहिए, जिससे कि जो plants की जो रूट्स हैं वो अच्छे से ग्रो करती हैं। और आप उसके साथ में उसके अंदर जो है जितना भी आप जो fertilizer डालेंगे organic fertilizer, वो भी अच्छे से ऑब्जर्व होता है। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से cocopeat को यूज़ करते हैं और किस तरह से उसको अपने gardening के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स, ये है cocopeat जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। ये एक ब्रिक के रूप में आता है जो एक कंप्रेस्ड ब्रिक होती है। Cocopeat कुछ नहीं है, जो हमारा जो कोकोनट होता है उसका जो वेस्ट होता है, जो कोकोनट का जूस निकालने का जो वेस्ट बचता है, जो उसका बाहर जो उसका जो शेल होता है, उसको क्रश करने के बाद एज ए पाउडर बना देते हैं। फिर उसको क्या करते हैं, ऐसे कंप्रेस कर देते हैं मशीन के थ्रू, जिससे एक ब्रिक बन जाए, मतलब कि वो थोड़ा ट्रांसपोर्ट के अंदर और ले, लाने ले जाने में ईजी हो जाए। अब जैसे आप देखिए, मैं इसमें से एक निकाल रहा हूँ। ये मैंने दो ब्रिक्स मंगवाई हैं, ये है टेन के जी की, दोनों फाइव के जी की एक ब्रिक है। अब मैं इसको इसमें से बाहर निकाल रहा हूँ। इसमें अब जैसे देखिए ये बिल्कुल कंप्रेस्ड है और जो जितनी अच्छी क्वालिटी की cocopeat होगी वो उतना एक्सपेंड करेगी। अब जैसे ये अगर हम जब इसको पानी में डालेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड करेगी, अगर ज़्यादा एक्सपेंड करे तो अच्छी क्वालिटी की है। ये देखिए मैंने एक जो दो तीन ब्रिक्स जो पहले से ही इसमें पानी डाल के जो एक्सपेंड कर डाल रखी है। देखिए किस तरह से बिल्कुल ऐसे पाउडर के फॉर्म में होती है और ये बहुत अच्छी होती है प्लांटेशन के लिए। इसको आप सोइल के साथ मिक्स करके, मैं आपको अगली वीडियो में बताऊँगी कि किस तरह से इसको सोइल के साथ मिक्स करना है और कौन कितनी रेशो में करना है, कितनी रेशो सोइल होनी चाहिए, कितनी रेशो cocopeat होनी चाहिए और कितना रेशो वर्मी कंपोस्ट होना चाहिए। अब मैं आपको एक ब्रिक दिखाऊंगा, आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली करके दिखा दूंगा कि किस तरह से ये पानी डालने पे एक्सपेंड करेगी। ये मैंने इसको इस कंटेनर में डाला, हम इसको निकाल रहे हैं, ये इसको कंटेनर में निकाल लिया। अब इसको सेंटर में रख लेते हैं।
देखिए आप बिल्कुल किस तरह से ये कंप्रेस्ड है। यहाँ साइड से भी देखेंगे तो बिल्कुल ऐसे लेयर बनी हुई है। इसको हाई कंप्रेस मशीन में डालने के बाद पाउडर को दबा देते हैं, जिससे कि एक ब्रिक का ये शेप ले लेती है। मैंने इसको इस ड्रम में रख दिया। मैं इसके ऊपर डाल रहा हूँ पानी, नॉर्मल वाटर डालना है आपको, जिससे कि ये जो है थोड़ी भुरभुरी सी हो जाए और रेडी टू यूज़ हो जाए। थोड़ा इसको पहले यूज़ करने से पहले पानी में भिगो के रखना है, जिससे थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से जो है फैल जाए। अब देखिए किस तरह से पानी ऑब्जर्व कर रही है। इसकी यही एक प्रॉपर्टी होती है जो आगे plants के लिए हेल्पफुल होती है। आप देखिए मैं इसमें पानी डाल रहा हूँ, किस तरह से एकदम से इसको ऑब्जर्व कर रही है, कैसे स्पंज की तरह चूस रही है। और यही काम ये करती है गमले के अंदर, जब हम पौधे में डालते हैं तो ये पानी को होल्ड करती है बहुत अच्छे तरीके से, जिससे पानी को जो इससे हमारा जो पानी है जो पौधे को कॉन्टिन्यूसली मिलता रहता है, एकदम से गमले से बाहर नहीं निकलता। अभी आप थोड़ा सा देखेंगे तो आगे आपको दिखाई, मैं आपको पूरा शो करूँगा कि किस तरह से ये। सो फ्रेंड्स देखिए जैसे ये पहले ड्रम बिल्कुल खाली था और जब मैंने इसके अंदर वो ब्रिक्स डाल दिए थे तो ये किस तरह से भर गया है सिर्फ दो ब्रिक के अंदर। और एक फ्रेंड्स इसका आपको एक ध्यान रखना है कि जब भी इसको यूज़ करेंगे तो उसको अच्छे से वॉश करना है, बिना वॉश के यूज़ नहीं करना, because इसके अंदर cocopeat के अंदर सॉल्ट का कंटेंट काफ़ी हाई होता है, क्योंकि ये ज़्यादातर जो इनका फैक्ट्रीज होती हैं वो होती हैं समुद्र के किनारे, जहाँ पर वो सॉल्ट वाटर यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से इसके अंदर सॉल्ट का कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, पी एच बहुत हाई होता है। तो उसको आप पहले वॉश कीजिए अच्छे से, वॉश करने के बाद ही आप इसको अपने सॉइल के अंदर मिक्स कीजिए। और किस तरह से मिक्स करना है वो भी मैं आपको आगे एक वीडियो में दिखाऊंगा। तो मेरे उन और वीडियोस को कॉन्टिन्यूसली अलर्ट लेने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आप देखिए कितना यूज़फुल है cocopeat.
सो फ्रेंड्स, मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया। आपने देखा कि किस तरह से cocopeat इतना यूज़फुल प्रोडक्ट है आज की डेट में terrace gardening के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल, जिससे कि आपको आने वाले और वीडियोज़ का अलर्ट मिलता रहे। Thank you so much.